मतुरा की थाना कोटवाली लाके में 22 जून को हुए दोहुरे हत्या कांड के फरार आरोपी 25 हजार के इनामी संजे को पूलिस द्वारा गिरफतार कर लिया गया है जिसे विदिवत कारेवाही करते हुए जेल भेशनी की तैयारी की जा रही है आपको बता दे कि मतुरा की थाना कोटवाली शेत्र गली दीपचन में हुए दोहुरा हत्या कांड के मामले में फरार चल रहे 25 हजार के इनामी आरोपी संजे को पूलिस द्वारा गिरफतार कर लिया गया है जो कि घटना के बाद से मामले में फरार चल रहे थे जिसके लिए पूलिस द्वारा लगातार गिरफतारी करने के लिए अभियान चलाया जा रहा था बताते चले कि मथुरा कि थाना कोत वाली शेतर स्थित गली भाक्चंद में रंगदारी को लेकर दो लोगों की गोली मार कर हत्या करती गई थी जहां घटना के बाद से हत्यारे फरार हो गए थे पुलिस ने हत्या में शामिल एक आरोपी को कुछ ही समय के बाद गिरफतार कर जेल भेज दिया था जबकि बाकी रहे गए आरोपी को तलाश में जुट गई थी बताते चले कि महीं हत्या में शामिल मुख्य आरोपी संजे के उपर 25,000 का इनाम भी रखा गया था जिसकी गिरफतार के लिए लगातार पूलिस दबश दे रही थी पूलिस के द्वारा लगातार की गई कारेवाही के चलते आज पूलिस को महत्वपुन कामियाभी मिली है जिसमें दोहुरी हत्या के मामले में फरार चल रहे 25,000 के इनामी बदमाश संजे को गिरफतार कर लि उनको एक दोरा हत्याकान की घटना हुई थी, जिसमें तीन लोग नामजिद किये गए थे, उसमें सम्रुख विल्ग उसी दिन अरेस्ट करके जेल बेजा जा रहा है, इस घटना में जिन जिन लोगों की अंदर संदिता रही है, उनके बारे में जानकारे जुटाई जा रही ह ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को, लाइब, शेर और सुट्स्क्राइब करें थान्यवाद Banquets Enterprise